लगनों में शौपत ग्रहन्ट समारों की तैयारियां तेज कल होगा योगी आधितनात का शौपत ग्रहन्ट समारों सुरक्षिता ववस्ता की गई चाप्चाबाद अर्विन केजिवा ने दिया बयान का आप दारू पर शोर नहीं करते क्योंकि कश्मीर फाइज आ गई अब रेली में जानलेवा गढ़्धा गढ़्धे में बाइक जाने से तीन की हुई मौद परिवार में मता करता अमेर्पुर में एक बार फिर मानपता हुई शर्म सार सिच्चित में मासून को पीच कर स्कूल से भगाया वीडिया का नियो से थी अब बद्दा नमस्कार आप देखें अन्यूजवल इंडिया आपके साथ मेहू का जोन लगाए दिल्ले विधान सभा में फिल्म दा कश्मीर फाइल्स को टेक्स फ्री करने का मुद्दा फिर से उठा है विधान सभा सत्र को संबोधित करते हुए दिल्ली के मुखे मंती अर्विन केजिवान ने कहा कि दा कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करने की मांग क्यों हो रही है इसे यूट्यूब पर अप्लोड कर देना चाहिए ताकि सभी लोग इस से असानी से देख सके इस दुरान के एज़िवाल ने बीज़ोपी पर निशाना साथा उन्होंने कहा कि आप वो लोग दारू पर शोर नहीं करते हैं क्योंकि कश्मीर फाइल्स आ गई है उन्होंने कहा कि कश्मीरी पंडितों के नाम पर कुछ लोगों ने करोर रुपए कमा लिये हैं एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है इसलिए राजनिती करने आये थे पिक्चरों के पोस्टर अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे घर जाके बच्चे पूछेंगे पापा क्या काम करते हो पिक्चरों के पोस्टर लगाता करें कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी इतना ही तुमको शौक है विवेक अगनी उत्री को बोले यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जोने देख लेंगे कि दिन अंदर टैक्स फ्री की क्या जुरूरत है यूट्यूब पे क्यों डाल कल एक मैंने अख़बार में पढ़ा हर्याना के अंदर भारते जन्ता पार्टी का ये एमले था उसने का आज मैं पार्क के अंदर इसकी फ्री स्क्रीनिंग करूंगा तुरंत विवेक अगनी होत्री का ट और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया आंखे खोलो क्या कर रहे हो तुम लोग वो करोलो कमा गया कश्मीरी पंडितों के नाम पर करोलो कमा गया और तुम लोग पोस्टर लगाते रह गया क्या हाल बना दिया तुम लोगों का यार आंखे खोलो तुम लोग अच्षाल चेंदर सर्कार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को विवेक अगनी हुत्री के चर्णों में शर्ण लेनी पड़े तो इसका मतला उस प्रधानमंत्री ने डिया कोई काम नहीं किया बचालो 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 उत्रप्रदेश में सरकार के गठन को लेकर लोग भवन में विधायक दल की बैठक जारी है बैठक में अमिश्या मौजूद है सहफरवेक्षक, रगवर्दास के लावा बीज़पी के 255 और बाकिसा योगी दल के विधायक भी बैठक में मौजूद जिसमें सुरेश खन्ना ने योगी के नाम का प्रसाव रखा इसके बाद योगी आदेतनात को विधायक दल का नेता चुना गया है और कल शपत घ्रह होगा, फवेत यारिया की जा चुकी है, चाक चौबन इंतिजाम भी किये गए है तो यह तस्वीरे आपके सामने योगी आदेतनात के नाम पर मोहलग चुकी है सुरेश खन्ना ने प्रसाव रखा और इसके बाद गधायक दल का नेता योगी आदेतनात को चुना गया है तो यूपी में एक बार फिर से योगी आदेतनात की सरकार बनने जा रही है और कल लगातार दूसरी बार वो मुखे मंत्री पत की शपत लेंगे वहीं लखनों में कल होने वाले शपत ग्रहन समारों की तैयारिया जोरो पर हैं बता दें कि सभी अधिकारी इकाना स्टेडियम में शपत ग्रहन समारों की तैयारी के लिए मौजूद है तो इकाना स्टेडियम में लगभग सारी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं जहां सुरक्षा ववस्था चार्चोबंद की गई, साथी प्रशासन भी समहारों की निगरानी में लगा हुआ है। प्रेकान स्टेडियम में भावे समहारों की तैयारियां जोरों पर हैं, तमाम अदिकारी यहां पर पहुंचे हुए हैं। और हजारों लोग यह कहें कि लाखों लोग और पुरा देश प्रदेश जो है कल योगी आवितनाद की शपत का गभाव बना हुआ दजर आएगा। मेरच में प्रस कॉंफरेंस कर इस बात की जानकारी देते हुए नजर आए। बरेली के बिशारत गंच के सिरौली लाके में गढ़्धे में बाइक जाने से बड़ा हथा हो गया। बाइक गढ़्धे में गिरने से एक ही परिवार के तीन लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। वही घटना के बाद से परिवार में कोहराम हैं जिसके बाद घटना के जानकारी स्थानी लोगों ने पुलिस को दी वही मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कबज में लेकर पोस मार्तन के लिए भेज दिया है। तो बरिली का ये पूरा मामला है जहाँ पर सडकों में गढ़े हैं और इसी वजह से एक बड़ा हाथसा यहां हो गया है। उसके बाद घटना के जानकारी स्थानी लोगों ने पुलिस को भी दी दी, मौके पर पुलिस पहुंची है, शबो को कबज में लेकर पोस मार्तन के लिए भेज दिया है, आगे इस पूरे मामलों की चांड़े की जा रही है। यह बाइक अन्तित हो गई और तीन उसे दस्थों की मौके पर ही मौत हो गई। और इसे कबर पर जान्द अपडेट के लिए मेरे से योगी आसिफ मेरे साथ को ओनलाइन पर जुड़ गए है। आसिफ सडकों में गड़े हैं और गड़े अब जालेवा हो रही है। तीन लोगों की मौत हो गई है। तो शासन क्या कह रहा है। जी फिल्कु मैं आपको बताना चाहूँगा ये पूरा मामला जो है आउला के सिरोली इलाके का है एक परवार जो था विसारत गंज से रामपुर की तरफ जा रहा था उस वाएक पर पांच योग सबार पे। तीन लोगातार ये कोशिश की जा रही है कि आम जनता को जादे से जादे से जादे सुविदा दी जाए। सरकार ये कहती है कि आमने सडकों को पूरी तरह से गढ़्धा मुक्त कर दिया है लेकिन बरेली की सडके जाननेवा हो रही है अब तो लोगों की जान भी जा रही है कब ये सडके दुरूस्त हो रही है कि बिल्कुल मैं आपको बतारा चाहूंगा वरेली की जो सडके हैं उनके जो आला कातर देखी जाए गटा मुक्त नहीं हो पाई है बिल्कुल आसित और पुलिस इस पूरे मामले में क्या कुछ कह रही है क्या कोई बड़ा अधिकारी यहां पहुंचा तो बरेली का यह पूरा मामला है और यह कहा जाता है कि सडकों को पूरी तरह से हम गड़ा मुक्त कर देंगे लेकिन यही गड़ा जो है वो अब एक परिवार के लिए मुसीबत बन गया तीन लुगों की दरनाक मौत हो गई है और इसके बाद कोई भी अधिकारी यहां नहीं पहुंचा अलेकि पुलिस मौक वही हमीरपूर के सरीला विकास खन में एक बार फिर मानपता को शर्मसार करने का मामला सामनी आया प्रात्मेक स्कूल के एक सिक्षक ने कक्षा पहली में पढ़ने वाली एक बच्ची को पीट कर स्कूल से बाहर बगा दिया जब परिजन इसकी शिकायत करने स्कूल की चित्तावनी तक दे डाली जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामनी आया है इस मामले में सिक्षा के तरफ से डांट पर करके शुद्ध होकर परिजन उने खन सिक्षा अधिकारी को लिखिश शुकायत पत्र देती हुए नियाय की गुहार लगाई है वीडियो भी हम आपको दिखा रहे हैं तो हमीरपुर के तस्वीरें और ये वीडियो देखिए जहां मानफता पूरी तरह से शर्मसार होती है नजर आई है बताए जा रहा है कि पहली क्लास की मासूम थी जिसे पीट कर स्कूल से भगा दिया गया जब अफिवाबक यहां पहुंच रहे हैं तो उन्हों भी पठकारा गया है कि शोड़ी आले सिस्टिफ इस्कूल गई पढ़ने करने पर साला में तो महाशाब में थपड़ माला थोड़ा कड़ कपड़ें में लगी थी तो हम जब गए माशाब इसे माशाब क्या वाज थी माशाब करें आप मेरे सो साथ दू बात मत तो जीफिश करना हो कर लेना कार अग Kenapa में प्राथ्मा पत्र पातम दिया में इस में इंगाने कि शोड़ी में विद्याः प्राथभी दल्यों प्रटी में काम चाहिक है और उनके सांथ जोगान आपाट इसे मार देने की स्टाइट तर्मार हो तो इसकायद करी है तो इसके आप ज़ूनस अन्यान है जया इसके जास करने और जैसे सिपाए जाएगी दोसी करें तो में से उगर पड़ी करवाई कुई गए और इसी कबर पर जाद आपडेट के लिए मेरे से योगी अब्दल सभी की मेरे साथ पोल नाइन पर जुड़ गए हैं अब्दली पूरा मामला किस से पहले पूरा मामला समझाई तो ड्रेस को ले करके जो वहाँ पर टीचर है उन्होंने उस बच्चे को मारा है और उसको वहां ते भगा दिया है उसके बाद जब इस बच्ची गड़ अब भाई आया है तो उसके भी परिवार की तरव से विनय कुमार है उनका यह कहना है कि पूरी यांज करूँगा और जात्र करके अगर इस पे टीचर दोसी पाया जाएंगा तो उनके खिलाफ करवाई होगी और उनके खिलाफ करवाई की जाएगी अबदुल क्या टीचर से बात करने की कोशिश हो पाई हैelet टीचर जो है वो मीडिय कर्मी से बात कामला है सरीला गाउं का जहां पर एक मासुम बच्ची जो की पहली क्लास पर फड़ती है टीचर ने इसलिए उसे थपड मारके स्कूल से भगा दिया क्योंकि वह स्कूल ड्रेस में नहीं थी परिजन पहुंचते हैं परिजनों को भी वहां से भगा दिया जाता है जब बीडि जाएगा तो यूपी बोर्ट परिक्षा के तहत का नौज में इस बार चरान में परिक्षा केंद्र बनाए गए हैं जिन में से 48,000 से ज़्यादा परिक्षार्थी ने परिक्षा दी हाई स्कूल में 26,149 और इंटर में 22,335 परिक्षार्थी थी जिले के 10 सम्मेधन श्रील पर 5 अति सम्मेधन श्रील परिक्षा केंद्रों पर मजिस्ट्रेट के तनाती भी की गई थी सचल्दल और डियाए उस लगा कर लगातार परिक्षा केंद्रों का निरिक्षण किया गया तो वहीं नकल रोकने के लिए सभी केंद्रों पर सिस्टेवी कैमरे से नजर भी रख अधिकारी नवनीत सहकन ने यूटूब चैनल चलाने वाले पत्रकार पर मुकदमा दर्ज कराया है हर्जद गंज थाने में दर्ज मुकदमे में आरोप है कि पत्रकार ने भ्यामक समचा चलाकर उनकी प्रटिस्टा को धूमिल करने की साज इश्रची इसे के तेद वीडियो बना कर अपने यूटूब चैनल पर चलाया वहीं ट्विटर औरने सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म पर उनके लिए अप मांजुनक शब्दों का अस्तमाल कर उनको बदनाम करने की कोशिश की है पुलिस से मुकदमा दर्जकर जाच शुरू करती है तो यूपी बोर्ट परिक्षा आज से शुरू हुई लखनों में दो पाली में आज यूपी बोर्ट की परिक्षाएं हुई है हाई स्कूल और इंटर में करीब 9 लाग से जादा चात्र चात्राएं परिक्षा देने के लिए आज जब पहुँचे थे पहली पाली सुभा 8 बे से शुडू हुई थी जिसमें हाई स्कूल के चात्रों ने हिंदी और परणविक हिंदी का प्रशन पत्र हल किया तो यह इंटर के शात्रों ने सेने विज्ञान की परिक्षा दी जिसमें शात्रों की संक्या कम है जहां परिक्षा में प्रवेश से पहले शात्रों की चेकिंग भी की गई बता दें कि दूसरी पाली में हाई स्कूल की कोई परिक्षा नहीं है इंटर के छात्र हिंदी के परिक्षा देने पहुंचे थे बता दें कि 4 लाग से जाधा हाई स्कूल में और 4 लाग से जाधा इंटर के बच्चे परिक्षा देने पहुंचे जहाँ 126 सेंटर्स बनाए गए थे वृण के परिक्षाइम आसर शुरू हो चुकी युपी बोड की थीर की परिक्षाइम आसर शुरू में अगर हम बात करें तो आप तुप nowhere अगर हम बाद करें निखर और की निखरन्ड करने में तो इस तरीके से सुरक्षा बल चाक चोगन व्रबस्ता तयार है कि पुलिस की मौजूद्गी रखी ज़ए अगर हम बात करें निगरानी की तो निगरानी की बात करतें तो CCTV की मदद से निगरानी की जा रही है पुरी तरीके से नकल विकीन परिक्षा होगी जिसमें सीम योगी आदितिनाप जी ने ट्वीट कर यहां भी कहा है कि सारी चातर चातराओं को हमारे सर यूपी के सारी चातर चातराओं को परिक्षा की बहुत अधिक शुब्ड़ा है परिक्षा को लेकर प्रशासन भी आज पूरी तरह से अलर्ट नजर आया कड़ी निगरानी भी रखी गई थी इसी के तहट लखनों में अपर मुख्य सचे वराधना शुकला ने सभी सेंटर्स का निरिक्षन भी किया वही जुबली इंटर कॉलेज पहुँचकर वैवस्थाओं का जायजा भी लिया साथी बच्चों को फूल देकर उनका स्वागत भी यहाँ पर किया गया था लकनों में पेट्रोल की दामों में पिछले दो दिनों में असी पैसे की बढ़त हो गई है वही इस बढ़ती महंगाई को लेकर आम जनता की जेब पूरी तरह से खाली होती दिखाई दे रही है चुनाव के बाद एक बार फिर महंगाई ने रफ्तार पकड़नी शुरू करती है वही जब इसको लेकर आम लोगों से बात चीत की गई तो लोगों ने क्या कुछ कहा है बढ़ती महंगाई को लेकर जरा सुनी पेट्रोल महंगा, सोना महंगा, महंगा हुआ मकान, दाल महंगी, दवा महंगी सिर्फ सस्थी समझी जा सकती है जान तरप्टी का कैसा है बाद कही राजू में पेट्रोल सौ के बाद अगर हम हैं पेट्रोल की बढ़ते हुए जामों की बात करने तो privacylearий हुआ है इसी बढ़तनी को दे देते हुए अंदाजह लगा है जा सकता है कि किस सरीके से आने वाले गिरव में बेटोल के जाम देश इस रफ्तार में बढ़ते हुए जा रहे हैं। इस सब्सक्ता मौदूद है राजाण, इस सब्सक्ता मौदूद है राजाणी लग्णूँ में। यहाँ पर हम आज साथ कुछलों मौदूद हैं। इस सब्सक्ता मं बढ़ते हुए जामों का रहा हैं। जाकश हुए जामों के परनाम के जामों की जानी है। यहां पर हमाने साथ और कुछ लोग मौटूथ है इंसे हम बात करेंगे और जानेंगे पेट्रोल की दाम पढ़ते हुए जा रहे है आपका रोजमर्ना की जिन्दगी पर क्या इफेक्ट पढ़ता ही है और क्या है मैनिस करना पढ़ता है तो क्यों डिमांड है वही गोवर्मेंट्स नहीं गोवर्मेंट्स के हाथ नहीं है गलोगली अगर यूट्रीन रसिया की उसके वज़े से इंफ्लेशन बढ़ेगा वो किसी कंट्रोल में नहीं है तो मुझे लगता है कि यह नीड है बट कंट्रोल करना चाहिए गोवर्मेंट्स कर रही है तो मुझे लगता है अच्छा ही करेगी तिलहाल अभी जो चल रहा है फोड़ा क्राइसिस का टाइम है परते हुए दाम कट्रोल की पढ़ातरी को लेकर के आप क्या आपके रोजमर्मा की धिकी पर या इफैक्त पर रहा है अब किस बिखोड़ह करेंगे और जानेगे की रोजमर्मा की धिलिगी पर क्या इफैक्त पर रहा है किस रवही से आप देखते हैं? कि उसकी किसी से कोई रंजिश नहीं थी, पुलिस हत्या के मामने की चांच कर रही है। कि इसलाम को करीब अधरी के टाइम में जो नरायनफुर के सवलालमातर चत्रवजी स्कूल है, उसका फील्ड है, वहां लगा करकेट चलते हैं। कि वहां पर पता चला कि मौट साल खड़ी हैं, दो तीन फायर हुए हैं। तब लोगों ने घरदर से जागे देखा तो यहां हमरे हुए। कि किसी से कोई रंजिश वगे हैं? कि वहां में तो कोई रंजिश नहीं, लड़का बच्चा जो है, यह सफारी तर नहीं का था ता, कभी आज कर तक किसी से इसकी कोई वैसी वासतुर नहीं थी, आप पता नहीं किस ने अंदर से दुस्वन इमान के यह हथ्या किये। कि वाड़ती बताए जा रहा है, जो कि 20-22 साल की जाथ भी जवाच्चेतर करने वाला था, तो उसका नाना मगु के पास में किसी अज्यात लोगों ने वोली मारिक अट्या की है, लेट बड़ी भी आप उसमार्टर माउस पर हैं, और दीर रात तक तो तो तहरीर नहीं मिल पाई थी, घरवालों ने कोई इससे दुस्मनी भी नहीं बताए थी, जब भी आदर ली गें और शिग्र है खुलासाई से खुई जाए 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 कुछ संदिख्द लोग मौझूद हैं, जिसके बात पुलीस और बदमाशों के बीच मुर्भिय हो गई, जिसमें एक बदमाश के पैने में गोली लग गई, पुलीस ने खाल बदमाश के साथ चार और लोगों को धरदा बोचा है, इससेके साथ इसमें पुलीस ने के साथ गोली मार कर लूट की गटना हुई है रागुनांदन की पैर में गोली लगी थी लगवग एक लाग पैंसेट हजार के करीब कैस्ट तीन अग्याद बदमाश में लूट के फरार हुए है इसी क्रम में तुरंट अफयार दर्श किया गया है गायल रागुनांदन को जल जिसके सफलता देर आज अर्ली मॉनिंग एक बजे के डेर बजे के बीस में मिली है जिसमें कुछ अग्याद बदमाश जो लूट में इन्वाल्वड है उनका उनके समद में मुगवेर के सूचना क्यादार पर एसेचो बरकेडा ने चिकिंग शुरू किया था वहां पे एक पैर में भी गोली लगिया और वो गिरपड़ा है बाकी को गिरफतार किया गया तीन टोटल चार लोगों को गिरफतार किया गया है इसमें मनु प्रदान और अमित नाम के वेक्ति मुख्य लूट की ओजना करता की रूप में प्रकास में आया है जो कि ये वहां के बगल सुर्या और सूरजपाल पूरन लाल इनके साथ मिलके एक और अन्या परादी जो कि बढ़ेली थानव गूता के रहने वाला है विमल जंगवार इन समलों के साथ मिलके योजना बनाई है और होली के तुरंद बाद जो कैश लेके जाते थे तो उनको क्योंकि ये लोग है तो हमारे लूटावा कैश में से 55,000 बरामद भी हुआ है इनके कबजे से अवैल असले भी बरामद हुआ है लूटावा भी लूट में प्रयोग किये गाड़ी भी पकड़े गाए प्रवेश पत्र नहीं दिया गया जिसके बाद परिशा केंद से मायूस होकर हाई स्कूल का चात्र बेरंग लोड गया रुड़की में खालपर पुलिस ने नकली नोट बनाने वाले दो शातिर अपराधियों को गरपतार किया है इसे के साथ ही पुलिस ने आरोपियों के पास से 100-100 रुपए के करंसी के साथ 50 अजार रुपए और प्रिंटर भी बरामत किया बताले की शाफिर अपराधी यूपी के गरामी शेत्रों में दुकानदारों से नकली नोट देकर जुरत के सामान खरीते थे पुलिस ने खत्ता में शामिल एक कार भी बनाना की करनाच के तालग्राम ब्लॉग के कुशलपुरवा के कंपोजर स्कूल में एक बड़ा हाथसा हो गया जहां पर मिड्यम मिल का खाना ने रहे दो शात्रों खौलती डाल के भगौने में जा गिरे वहीं खौलती डाल में गिवने से दोनों शात्रों बुरी तरह से चुलस गए हैं जिसके बाद दोनों शात्रों को अस्पताल में भर्टी कराया गया बच्चों के परिजनों ने स्कूल के स्टाप पर लापरवाही कारोग लगाया है गुरकपर विश्व शेयरोग दिवस के अफसर पर जागरुकता रैली निकाली गई जो हाँ दियम विज्जव किरन आलन ने अपनी कारले से जागरुकता के लिए मोटोसाइकल रैली को हरीज़न दिखा कर रवाला किया से के साथ जिलादिकारी ने नागर को सपील की कि शेयरोग्यों के प्रतीर जागरुक होते हुई जिले में जो भी लोग सक्षम हो वो उनको गोद ले अब्यान का प्रारम किया गया है जैसे हमारे सब की मनशा है कि 2025 तक टीबी मुक्त गोरकपूर और प्रदेश और देश को करना है इसके लिए विबिन कारेकरम का आयोजन आज प्रस्तावित है और आज से लगातार ये सिलसरा चलेगा जितने भी हमें टीबी से आइडेंटिफाइड हमारे मरीज हैं उन सब को गोद लेने के लिए हम लोगों ने प्रक्रिय प्रारम की है आधिकारियों द्वारा जन प्रतिजियों द्वारा और जन समुदाई से चुड़े हुए और यहां पर जागरुकता फैलाने के लिए ब्रैली का ये किया गया है और स्वास विबाग और जिला प्रशास द्वारा सभी को जोड़ते हुए इस अभ्यान को आगे बढ़ाया जाएगा बरेली के बारादरी थानश्यत्र के कांकर टोला में 20 जार रूपे को लेकर शुरू हुए विवाद में दबंगो ने अंधादुन फारिंग कर दी में इस फारिंग में एक यूवग गंपी रूप से खाल हो गया और खास बात यह एक यह फारिंग पुलिस चौके से चंद कदमों की दूरी पर हुई है इससे साफ जाहिर है कि दबंगों में पुलिस प्रशासन का कोई खौप नहीं है गटना की जानकारी मिलते ही मौके पर में पुलिस ने घालीवों को अस्पताल में फर्ति कराया आरूपियों के तराश की जा रही है आज दिनां 23 मार्च 2022 को समय रात्री के लगभग 11 बुजे के असपास में एक वादी जिनका नाम मुहमद आथी पंसारी थाना चेतर 12 दरी के रहने वाले उनके द्वारा थाना कुटवली पर आकर एक तहरीर दे गई तहरीर में उनके द्वारा बताया है कि अपने कुछ दोस्तों के साथ थाना चेतर 12 वाटल में खणा खाना कआने के बाद में जब वापजा रहते तो इनके एक मित जो इनके साथ ने खाना खायता जिसका नाम गोली मारदी और जिसको इलाज के लिए यहां पर जिलास पताना भर्ती कराया गया है अभी इनके स्थीथी ठीक है इनके द्वारा थाना को त्वाली पर एक तहरीर देगी तहीजी का धार पे धारा 307 IPC के धातना मपंदा पंस्कित के लिए गया है जो अभियूक तनामजाद के होसले बुलंद होते हुए नजर आ रहे हैं बताया जारा है कि जहां दबंगो ने फारिंग की दरसल यह पूरा मामला कांका टोला का है 20,000 रुपे की लिए न को लेकर विवाद शुरू हुआ विवाद में दबंगो ने फारिंग कर दी फारिंग में क्यूवा गंभी ने कारूप लगाया और डियम राकेश कमार मिश्रा को प्रात्न पत्र देकर चात्र वित्ती दिलाने के गुहार लगाई डियम ने परिशान चात्र चात्राओं को जाच कराकर जल्द चात्र वित्ती दिलाए जाने का आसवाशन भी दिया है और इसे के साथ तलाल खबरों में इतना ही आप बने रहें नियूस वाल इंडिया के साथ